भारतीय जनता पार्टी का सिवान में एक कार्यक्रम हुआ, युवा संकल्प सम्मेलन। कार्यक्रम अपनी सफलता के साथ पूरा हुआ, लेकिन यह कार्यक्रम कुछ विवाद भी छोड़ गया। उन सब विवादों पे हम चर्चा करने के लिए बैठे हुए हैं भाजपा के जिला अध्यक्ष मनोज कुमार सिंह जी के पास। आ, हम इन्हीं से बात करेंगे कि कैसे आखिर भाजपा का जो अंतरकलह जो है वो समय समय पे कभी-कभी सामने आ जाता है। तो इसको अब कुछ दिनों में चुनाव होने वाले हैं, 2019 में लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं, और जिस तरह से ये पार्टी का अंतरकलह सामने आ रहा है वो क्या 2019 में वो क्या असर डाल सकता है पार्टी पे, ये सब सवाल हैं। तो हम स्वागत करते हैं मनोज कुमार सिंह जी का। सर, आपसे हम जानना चाहते हैं कि जिस तरह से युवा संकल्प आपका सम्मेलन संपन्न हुआ, बड़ा अच्छा सम, रहा, स्मृति जी आई, बड़, बड़ी अच्छी भीड़ थी, लेकिन उसके उस कार्यक्रम ने कुछ विवाद भी छोड़ दिए। जो निचले स्तर के कार्यकर्ता हैं आपके, जो उनका आरोप था कि नीचे स्तर के कार्यकर्ताओं को पार्टी में स्थान नहीं मिलता है। इसमें कितने, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, सिर्फ पार्टी स्तर पे जो विवादित बात आ रही है मैं उसकी जानकारी चाहता हूं कि क्या वाकई नीचे के स्तर के कार्यकर्ताओं का बीजेपी में सम्मान नहीं है, उनको स्थान नहीं मिलता है?
देखिए, कोई भी कार्यक्रम होता है तो स्टेज का स्ट्रेंथ सीमित होता है कि स्टेज, स्टेज पर कितने लोग बैठेंगे, वो एक क्राइटेरिया बनती है। उस क्राइटेरिया के तहत जो हमारे अतिथि हैं उनको पहला स्थान दिया जाता है। उसके बाद जिला के जो पदाधिकारी हैं, एमपी हैं, एमएलए हैं, उनको बैठाया जाता है। नगर परिषद, जिला परिषद के अध्यक्ष को बैठाया जाता है। ये रूटीन वर्क में होता है। उसके बाद जिस मोर्चा या जिस विंग का कार्यक्रम होता है उसके पदाधिकारी बैठते हैं, वही पदाधिकारी सम्मानित करते हैं। ये टोटली युवा मोर्चा का कार्यक्रम था जिसमें सभी आठों विधानसभा के लड़े हुए प्रत्याशी मदद किए थे। सारे एक माननीय सांसद हैं, एक और एक सांसद हमारे विधायक जी हैं, उन लोगों का भी बहुत बड़ा योगदान रहा, हम लोगों का भी योगदान रहा। सबने मिलकर इस कार्यक्रम का आयोजन किया, लेकिन मुख्य फोकस में चूंकि युवा सम्मेलन था इसलिए युवा मोर्चा ने किया। अब किसी मोर्चा को लगा कि हमको सम्मान नहीं मिला, हमको स्टेज पर जगह नहीं मिली, तो ये कितने लोगों को बैठाया जाएगा स्टेज पर, पहली बात। दूसरी बात कि सभी मंच और मोर्चा को उतना ही अधिकार है जितना युवा मोर्चा को अधिकार है। उसमें महिला मोर्चा है, अनुसूचित जनजाति मोर्चा है, अनुसूचित जाति मोर्चा है, अति पिछड़ा मोर्चा है, पिछड़ा मोर्चा है। यही लोग आपके सामने, मीडिया के सामने कुछ बोल गए हैं, हमने भी आप ही के माध्यम से सुना है। वैसे हमको कोई त्यागपत्र नहीं दिया है, जैसा कि चर्चा था।
हम ये चाहेंगे उन लोगों से कि आप लोग भी अपना सम्मेलन कार्यक्रम करें।
कार्यक्रम।
हम, मैं आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनको मैं बुलाऊंगा और उस तरह का कार्यक्रम वो करें, और जो लोग आपको उचित स्थान नहीं दिया आप भी नहीं दें। एक कहने के लिए बात है, ये हालांकि मीडिया का चीज़ नहीं है, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ उन लोगों से कि आप लोग अपने, अम, विंग का, अपने, अ, मोर्चे का कार्यक्रम करें।
लेकिन ऐसा ये तो सही बात है कि विंग को अपना काम करना चाहिए। जिस तरह से उन लोगों ने आरोप लगा दिया कि भाई छोटे कार्यकर्ता जो हैं, जो दलित वर्ग से आते हैं, पिछड़े वर्ग से आते हैं, उनको सम्मान नहीं मिलता है और भाजपा बड़े लोगों की पार्टी है, मतलब कि आप फॉरवर्ड की पार्टी है।
आप भी शहर के एक बैकवर्ड के जाति से आते हैं और मीडिया में हैं, ये बताइए कि सिवान का विधायक बैकवर्ड है कि फॉरवर्ड है? सिवान का सांसद बैकवर्ड है कि फॉरवर्ड है? सिवान का, अम, अन्य पार्टियों में भी देखिएगा तो कितने फॉरवर्ड हैं, कोई एमपी एमएलए कितने फॉरवर्ड लोग हैं, आप गिनाइए हमको। रही बात की कभी कहा जाता है कि बनियों की पार्टी है, आप वैश्य हैं, आप समझ सकते हैं। कभी कहा जाता है कि फॉरवर्ड की पार्टी है, ठीक है। विरोधियों के पास कोई मुद्दा नहीं है। हमारी पार्टी सबका साथ सबका विकास, सबको लेकर चलते हैं, यहाँ तक कि मैं अल्पसंख्यक को भी लेकर चलता हूँ। हमारी पार्टी जो मुख्य धारा में देश के संविधान, देश के, अ, कानून और देश के भारत माता में जो विश्वास करते हो, भारत के कानून पर जितने अल्पसंख्यक विश्वास करते हैं, हम सबको लेकर चलते हैं। तो यहाँ बैकवर्ड फॉरवर्ड अगला पीछे आया कहाँ से? हमारा सिद्धांत है सबका साथ सबका विकास। हम भारत में निवास करने वाले 130 करोड़ के लिए हम नीति और नियम बनाते हैं और सबके लिए हम काम करते हैं, हमारी पार्टी काम करती है।
लेकिन मनोज बाबू एक सवाल, ये तो हो गया कि ठीक है आ, वो कार्यक्रम करें, आपके छोटे विंग के लोग हैं, लेकिन एक सवाल अभी भी अपने जगह पे कायम है। दस साल से बीजेपी का शासन है सिवान में, आपके जो सांसद हैं वो दस साल से यहाँ पे सांसद हैं। हर बार हर चुनाव में सिवान में जब जब लोकसभा का चुनाव होता है, शहाबुद्दीन के छोड़ करके कोई बात ही नहीं होता है। ये चार तारीख के आपके सम्मेलन में भी जब केंद्र से मंत्री आई हुई थी, वहां भी शहाबुद्दीन छाए हुए थे। इसको क्या माना जाए कि क्या भाजपा के पास शहाबुद्दीन के अलावा कोई मुद्दा नहीं है?
नहीं, बहुत मुद्दा है मेरे पास। विकास के अनगिनों मुद्दे हैं, मुद्दे हैं जो चार साल, साढ़े चार साल में हमारी सरकार ने की है।
अब रही बात शहाबुद्दीन की, तो मैं उन लोगों से कहना चाहता हूं जो लोग ये प्रश्न उठा रहे हैं कि भाजपा के पास शहाबुद्दीन के अलावा कोई मुद्दा नहीं है, तो मैं उन लोगों से कहना चाहता हूं कि वो लोग क्यों शहाबुद्दीन को महिमा मंडित करते हैं। वो लोग ये बात कह दें कि शहाबुद्दीन अब रिजेक्ट हो गए, शहाबुद्दीन अब डेड हो गए, उनका आप नाम न लीजिए या वो खुद नाम न लें तो मैं भी उनका नाम नहीं लूंगा, हमारी पार्टी के लोग भी शहाबुद्दीन के नाम नहीं लेंगे। लेकिन वो लोग कहते हैं हमारे साहब विकास पुरुष थे, साहब के अधूरे काम को पूरा करना है, तो मैं क्यों नहीं लूं? जब आप अपने नेता के रूप में एक अपराधी को, एक सजाप्ता, एक जेल में बंद व्यक्ति को आप नेता के जैसे प्रोजेक्ट करते हैं, हॉलीवुड स्टार के जैसे प्रस्तुत करते हैं, विकास पुरुष के रूप में राजेंद्र प्रसाद मौलाना मजहर हक के रूप में प्रस्तुत करते हैं, तो मैं उनका नाम क्यों नहीं लूं? आप नाम लेना छोड़ दीजिए, मैं वादा करता हूं कि मैं कल से नाम नहीं लूंगा, मैं खुद, बाकी जो लेंगे लेंगे, मैं नहीं लूंगा। और मैं चाहता हूं कि वो लोग भी इस बात को मान लें कि वो व्यक्ति जेल में है, संविधान के कानून के तहत वो जेल में है, सजाए काट रहा है, उसका नाम हम लोग नहीं लेंगे तो हम लोग भी नहीं लेंगे।
मनोज बाबू, आप
वो खुद एक, एक मिनट, एक मिनट, वो खुद महिमा मंडित करते हैं कि साहब के अधूरे कामों को पूरा करना है। साहब थे तो डॉक्टर ये करते थे, साहब थे तो ये होता था, तो वो लोग नाम लेना बंद करें ना पहले। हम, मैं मान चुका हूं कि वो अब नहीं इस आने वाले हैं इस राजनीति में या इस जिले में, मैं तो मान चुका हूं, मैं तो कहा भी, तो उनका नाम हम नहीं लेंगे, लेकिन वो क्यों महिमा मंडित करते हैं?
आप क्या शहाबुद्दीन को, शहाबुद्दीन को,
नाम डिलीट कर दें, वो भी नाम डिलीट कर दें। राष्ट्रीय, एक मिनट, एक मिनट, राष्ट्रीय जनता दल शहाबुद्दीन का नाम डिलीट कर दे अपने जुबान से, अपने पोस्टर से, अपने बातों से, हम लोग भी अपने डिलीट कर देंगे। चलिए,
शहाबुद्दीन को हमेशा जैसे उनके दल के लोग हों विकास पुरुष के नाम से संबोधित करते हैं, आप क्या मानते हैं?
संबोधित करते हैं, ठीक। देखिए, उस जमाने में विकास किए होंगे, मैं उस जमाने में जो उन्होंने विकास किया, सुबह और शाम सिक्के के दो पहलू होते हैं, बैक साइड फ्रंट साइड। उन्होंने विकास क्या किया मैं तो नहीं गिना सकता, लेकिन उन्होंने जो सिवान का विनाश किया वो बहुत लंबा है। जो उस समय पेट में कोख में पलने वाला बच्चा आज पंद्रह साल में उसको पामी मोच आ गया है। वो कहता है कि मेरे मामा की हत्या हुई थी, वो कहता है मेरे चाचा की हत्या हुई थी, वो कहता है कि मेरे फूफा की हत्या हुई थी, वो कहता है मेरे मौसा की हत्या हुई थी। उसका जवाब कौन देगा? उसको विकास से क्या मतलब था जो पेट में पल रहा था? मेरे पिता की हत्या हुई थी, उसको विकास से क्या मतलब है? उसने तो विकास नहीं देखा है। जो पचास साल के लोग हैं विकास देखे होंगे पंद्रह साल पहले, जो चालीस साल के लोग हैं वो देखे होंगे। जो कोख में पल रहा था जो उसके पिता के हत्या के बाद पैदा हुआ, उसने तो सुना कि फलाने ने मेरे पिता को मारा, उसको विकास से क्या मतलब है? और विकास तो आज़ादी के उन्नीस सौ सैंतालीस आज तक विकास हो रहा है। विकास का कोई परिभाषा नहीं है।
लेकिन मनोज बाबू जी,
एक मिनट, विकास का एक कोई परिभाषा नहीं है कि सड़क बन गया, रोड बन गया, स्कूल बन गया, कॉलेज बन गया तो विकास हो गया। विकास बहुत बड़ा एक सब्जेक्ट है, इस पर बहुत बड़ा बहस का चीज है। जो सिवान में, सिवान से जो लोग पलायन कर गए शहाबुद्दीन के डर से, जो बिजनेसमैन मकान जमीन बेचकर चले गए, उनका भी तो बहुत बड़ा विकास हुआ।
लेकिन
जहां गए, गुजरात गए, यूपी गए, उनका बहुत बड़ा विकास हो गया। इसका मतलब उसको विकास कहेंगे। आज हमारे दिल आप भी खोजते होंगे कि फलाने थे सरदार थे, फलाने मारवाड़ी थे, वो कहाँ चले गए, आज वो लोग खुशहाल हैं। लेकिन विकास का परिभाषा ये नहीं है।
लेकिन लेकिन सर, इन सारी बातों के अलावा पिछले आ, कुछ दिन पहले आप ही का एक बयान आया था और जब नंबर विकास पे नंबर की बात आई थी तो आपने अपने सांसद को दस नंबर दिया था उनके तुलना में। है?
देखिए, वो, वो वक्त रहा होगा, कोई बात रही होगी, लेकिन विकास के मामले में जो आप विकास का परिभाषा हमको पहले समझाइए, फिर मैं बताऊंगा। मेरे दृष्टि से विकास हुआ होगा, मैं मानता हूं, लेकिन जो विनाश हुआ वो कहीं ज्यादा, वो, वो अपूर्णीय क्षति हुई, वो जिसको पूरा नहीं किया जाता, अपूर्णीय क्षति हुई पंद्रह सालों में, विकास कोई मायने नहीं रखता।
शहाबुद्दीन जिस दल से आते हैं, राजद से, उनका जैसे ये कहना है कि सिवान में आप देख लीजिए कि चाहे वो इंडोर स्टेडियम हो, राजेंद्र स्टेडियम हो, हॉस्पिटल हो, विद्या भवन कॉलेज हो, इंजीनियरिंग कॉलेज हो, या जो भी कॉलेज, जितने बिल्डिंग हैं, कम से कम वो सभी शहाबुद्दीन का नाम उस पर चढ़ा हुआ है। एक बिल्डिंग, वो वो दावा कर रहे हैं कि एक बिल्डिंग स्थानीय जो अभी वर्तमान में जो सांसद हैं बीजेपी के, वो एक बिल्डिंग दिखा दें, हम मान जाएंगे कि उन्होंने सिवान का विकास किया है।
मैं बता दूं कि मैं कैमरे के सामने बोल रहा हूं कि वो कौन सा बिजनेस किए शहाबुद्दीन, कितना विकास किया और उनका कितना विकास हुआ, वो अपना हिसाब दें। वो नब्बे में क्या थे जब विधायक हुए, उनके पास कितनी संपत्ति थी, और ये 2018 है, कितनी संपत्ति है, उसका हिसाब दें। उनका कौन सा बिजनेस है, उनका रिटर्न देखिए, उनका बिजनेस का टर्नओवर देखिए और उनकी संपत्ति देखिए, आप वो अपना विकास बता दें। उनके पास भी तो विकास होगा, बिजनेस का टर्नओवर होगा, करोड़ों अरबों में होगा। इतनी संपत्ति कहां से आई? उन्होंने अपना विकास किया। इंजीनियरिंग कॉलेज की आपने बात की तो इंजीनियरिंग कॉलेज उनका दुकान है, वो कॉलेज उनका दुकान है इंडिविजुअल। सिवान के लोगों से पैसा और लेकर के जमीन हड़प करके और उन्होंने कॉलेज का स्थापना किया और उसका जो इनकम होता है सात दिन के घर जाता है। इंडियन स्कूल, पब्लिक स्कूल उनका अपना इंडिविजुअल है जो कि इस्लामिया के सरकारी स्कूल भवन में चलता था, इस्लामिया हाई स्कूल में। उनकी संपत्ति इतनी कहां से आई, पहले वो अपना विकास का हिसाब दे।
उन्होंने अपना विकास किया है। सिवान का विकास बिल्डिंग बनाने से होता है, उसमें भी उनका कमीशन था। दो एस्टिमेट बनते थे, एक एक करोड़ का, एक एक करोड़ पचास लाख का। ऐसा नहीं है।
हत्या हत्या का दौर उस समय भी चला था, हत्या का दौर आज भी चल रहा है, हत्या रुक नहीं रहा है।
हम्म ठीक,
तो इसका अब अब जो हत्या हो रही है, आ, आज चार साल की बच्ची के साथ बलात्कार हो जाता है ये, ये हमारे सिवान में, ये अब इसके लिए दोषी किसे माने? अगर उस समय शहाबुद्दीन को अगर हम मानते हैं तो इसके लिए दोषी किसको माने?
हम्म, बता रहा। शहाबुद्दीन के समय प्रायोजित हत्या होती थी, ऑर्गेनाइज संगठन के माध्यम से, बिहार के कोने कोने से, नेपाल से, राजस्थान से, मध्य प्रदेश से, पश्चिम बंगाल से अपराधी आकर के उनके यहाँ ठहरते थे। ठीक है, मेरे जुबान पर विश्वास कीजिएगा, कैमरे के सामने बोल रहा हूँ।
जी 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 जी।
ऑर्गेनाइज हत्या होती थी पूरे बिहार में, उत्तर प्रदेश तक उनका जाल बिछा हुआ था। आज वो ऑर्गेनाइज नहीं है, वो ऑर्गेनाइज संगठन के माध्यम से नहीं हो रहा, एक व्यक्ति के इशारे पर नहीं हो रहा है। ये दुर्घटना उसको कहा जाएगा, न कि उसको अपराध। अपराध जब से सृष्टि है तब से असामाजिक गलत तत्व हैं, चाहे कलयुग हो, त्रेता हो, द्वापर हो, सब हर युग में अपराधी रहे हैं, इसमें भी हैं, रहेंगे, मर्डर होगा, इसमें कहीं डाउट नहीं है, लेकिन प्रायोजित मर्डर नहीं हो रहा है, चाहे उत्तर प्रदेश हो, चाहे बिहार हो, सिवान हो या कोई जिला हो। कहीं पप्पू यादव उस समय थे, कहीं अनंत सिंह थे, कहीं साधु यादव थे, कहीं लालू यादव थे, कहीं तस्लीमुद्दीन थे, कभी फातमी थे। इस तरह जिले को बांट जो दिया गया था, आज वो बात नहीं है। और नीतीश कुमार से खास करके और भारतीय जनता पार्टी के शासन में ऑर्गेनाइज कितना हो बड़ा व्यक्ति हो, चाहे पार्टी का ही क्यों नहीं हो, वो ऑर्गेनाइज अपराध नहीं करा सकता।
अपराध का आलम <clears throat> Bihar में इतना बढ़ा हुआ है कि आपके जो उप मुख्यमंत्री हैं वो पनाह मांग रहे हैं अपराधियों से, और वो ये कह रहे हैं, जब सूबे का उप मुख्यमंत्री ये कहे कि कम से कम पंद्रह दिन की मोहलत दे दो, अपराधियों से ये गुजारिश करे कि पंद्रह दिन की मोहलत दे दो, इसको क्या माना जाए? क्या संपूर्ण बिहार सही सही में सही मायने में अपराधियों के हवाले हो चुका है?
उन्होंने ये कहा नहीं, उन्होंने ये कहा, दूसरा क्या कहा कि आप नहीं सुने कि पुलिस अपना काम कर रही है। देश में नक्सलवाद कम हुआ है, हुआ है ना? किस परिप्रेक्ष्य में कहे मैं नहीं जानता हूं, ना ही मैंने टीवी देखा है, आपके माध्यम में मैं सुन रहा हूं। जरूर उसमें कहीं ना कहीं उनको सुधरने का मौका दिया जा रहा होगा। उनके माध्यम से कहा हो सकता है वो कहे हो कि आप सुधर जाओ, वक्त है, मुख्य धारा में आ जाओ, अपराध छोड़ो और मुख्य धारा में आओ। उनका उद्देश्य यही था, यही रहा होगा।
इसलिए इसलिए पंद्रह दिन का समय मांगा।
नहीं, पंद्रह दिन में हो सकता है तुम्हारा हृदय परिवर्तन हो जाए, पंद्रह दिन में हृदय परिवर्तन हो सकता है, पांच दिन में हो सकता है।
चलिए मनोज बाबू, एक अहम सवाल कि हमेशा बीजेपी, चूंकि 70-75 साल का इतिहास रहा है कि कांग्रेस ही ज़्यादा सत्ता में रही है और बीजेपी हमेशा विपक्ष में रही है।
सरकार में, हाँ राज
ये पहली बार हुआ है कि 5 साल सरकार आपकी पूरा करने जा रही है। इतना लंबा समय आ, कभी मिला नहीं, लेकिन इस 5 साल में जिस तरह से काजल की कोठरी होती है, कांग्रेस पर दाग, जो जो सरकारें बनी उन पर दाग लगा, बीजेपी पे भी दाग लग गया। और आज बीजेपी से लोग तरह तरह के सवाल पूछते हैं, तेल का दाम क्यों बढ़ गया, गैस 1000 का क्यों बिक रहा है, राफेल में घोटाला कैसे हो गया, ऐसे बहुत से सवाल अब आपसे पूछे जाते हैं। पहले आप कांग्रेस से पूछे पूछे थे, लेकिन अब ये सब सवाल आपसे पूछे जा रहे हैं।
देखिए, राफेल जो है ना, जैसे कहा जाता है कि झूठ को बार बार बोला जाएगा तो सही साबित होगा, लेकिन आप हमको बताइए कि नरेंद्र मोदी अगर घोटाला करेंगे तो मोदी किसके लिए करेंगे? अगर योगी घोटाला करेंगे तो किसके लिए करेंगे? इटली नहीं भेजेंगे, इंग्लैंड नहीं भेजेंगे। नरेंद्र मोदी जैसे व्यक्ति पर घोटाला शब्द शोभा नहीं देता। पहली बात, राफेल में कोई घोटाला नहीं हुआ, उतना मैं बड़ा नेता नहीं हूं कि मैं उसके बारे में डिटेल जाऊं।
जी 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 जी।
रही बात पाँच साल, तो आपने कहा पाँच साल आपकी पहली सरकार चली, ऐसा नहीं है। वाजपेयी जी के समय में भी पाँच साल हमारी सरकार सेकेंड टर्म में चली थी, जो चौबीस पार्टियों को मिलाकर चलाए थे। उन्होंने एक अभ्यास किया, उनका अभ्यास सफल भी रहा, कोलैबोरेशन की सरकार बनी। उन्हीं के नक्शे कदम पर उन्होंने देश को भी जोड़ने का काम किया, नदी को नदी से जोड़ने, नदियों को जोड़ने वाला चतुर्भुज रोड सड़क योजना, उनका भी सिद्धांत था कि देश को एक धागे में पिरोना है। नरेंद्र मोदी ने वैट के माध्यम से देश के टैक्स को एक किया। व्यवसायियों को बुरा लगे, लेकिन आज आसान हो गया है सब कुछ, सुगम रास्ते से कहीं से कहीं कोई माल जा सकता है, आ सकता है। उसके बाद उन्होंने संविधान में विश्वास करने, जो अभी आप देखे होंगे वो नक्सल प्रभावित वाले, शहर में बैठ करके अत्याधुनिक तरीके से जो नेट, व्हाट्सएप, फेसबुक के माध्यम से देश को टुकड़े करने की साजिश हो रही है। वही लोग थे जिन्होंने बिहार के चुनाव के समय में अपना अवार्ड वापस कर रहे थे। बिहार का चुनाव खत्म, अवार्ड जितने लोग वापस करने वाले हैं लोग, वो खत्म हो गए। देश में एक नक्सलवाद का जो चाइना और दूसरे देश से जो साजिश करते हैं लोग देश को तोड़ने के लिए, इसमें बहुत बड़ा एक साजिश हो रहा है देश को तोड़ने वाली। भाजपा पर आरोप लगता है कि सांप्रदायिक पार्टी है। आज भाजपा है तो समझिए कि पूरे दुनिया में, आप भी देखते होंगे टीवी, पूरी दुनिया में भारत का सम्मान जो बढ़ा है आज तक के इतिहास में, आज़ादी के सैंतालीस से लेकर के 2018 में 14 तक का देखिए, और आज 14 से लेकर 18 तक का देखिए, कितना दुनिया में मान सम्मान बढ़ा है आपके संस्कार
चार तारीख के सम्मेलन में आ, आपके बीजेपी के ही एक नेता के आ, के द्वारा आप पर कुछ कटाक्ष किया गया था शहाबुद्दीन के लेकर के, और इसको कैसे क्या क्या कहेंगे?
व्यक्त करेंगे। देखिए, मैं तो कहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने मुझे जिला अध्यक्ष बना करके जहर का घोंट पीने के लिए विवश कर दिया। वैसे बड़े भाई हैं हमारे नेता जी, हमारे पंचायत के हैं, उनकी बात को मैं जवाब देना उचित नहीं समझता हूं, लेकिन मैं देना चाहता हूं आपके माध्यम से कि उन्होंने जो याद दिलाया जनता को कि सीवान की जनता को ये भी शहाबुद्दीन के लंगोटिया थे, तो मुझे नहीं लगता कि जितने लोग बैठे थे सब लोग नहीं जानते इस बात को, कोई नई बात उन्होंने नहीं कही। और उससे मुझे बहुत चिंता का भी विषय नहीं है, चूंकि सब लोग जानते हैं कि मैं था, चूंकि एक गांव में हम लोग पैदा हुए, एक गांव में पढ़े, तो स्वाभाविक है वो भी, लेकिन बहुत दूर नहीं है।
जी जी जी।
स्वर्गीय उमाशंकर बाबू के शागिर्द थे कभी शहाबुद्दीन, उनके संरक्षण में कभी बदमाश हुआ करते थे, बाद में माफिया बन गए, बड़े बदमाश हो गए, देश लेवल पर हो गए। जहाँ तक जितेंद्र स्वामी जी का बात है तो वो भी तो कभी कांग्रेस में, कभी राष्ट्रीय जनता दल में, कभी शहाबुद्दीन के पीछे खड़ा होकर के अपना सब कुछ किए हैं। उनका भी राजनीतिक जीवन है, पंद्रह बीस साल से चल ही रहा है। लेकिन उन्होंने जो कहा मुझे कम और सामने दर्शक दीर्घा में बैठे भारतीय जनता पार्टी के एक एक कार्यकर्ता को बुरा लगा, शायद उनको इस बात का अंदाजा नहीं होगा।
जिस तरह से पार्टी के अंदर नेताओं में आपसी छिटाकसी चल रही है, आपको क्या लगता है कि 2019 का चुनाव अब चंद कुछ महीने बचे हुए हैं, ये कितना असर डाल सकता है पार्टी पे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी विशेष रूप से अनुशासन वाली पार्टी है, इसमें ढलने में समय लगता है, इसके पार्टी में के नीति सिद्धांत में ढलने में थोड़ा समय लगता है। मुझसे भी गलती हो गई है, मैं याद दिलाना चाहता हूँ। लेकिन जो लोग ढल जाएंगे वो लोग पार्टी के विरुद्ध कोई काम नहीं करेंगे। और 2019 में सभी लोग एक मुश्त एक पैर पे खड़ा होकर के, एक झंडा तले, एक छाते के नीचे, एक नेतृत्व में सिवान में पुनः भारतीय जनता पार्टी को जिताएंगे। मकसद साफ है कि हमें 2019 में फिर नरेंद्र भाई मोदी को प्रधानमंत्री बनाना है।
इतने अंतरकलह के बावजूद
कोई अंतरकला नहीं है। जब एक साथ एक परिवार में 10 लोग रहते हैं तो अंतरकला होता है, परिवार में भी होता है।
ऐसा नहीं है। तो ये तो भाजपा बहुत बड़ा परिवार है, इसमें तो होना लाजमी है, स्वाभाविक है।
उस चा उस सम्मेलन के लिए पार्टी के कुछ बड़े नेताओं ने चंदा वगैरह दिया था, जो आज फेसबुक के माध्यम से आम आदमी को पता चल रहा है कि किसने दिया और लोग कह रहे हैं कि वो वापस करो, इस तरह की भी बात आ गई। तो इसका तो असर कहीं ना कहीं आम आदमी पे पड़ता है। आप भले कहें कि हम सब एक हैं, लेकिन जिस तरह से विवादित बा, बात नेताओं के द्वारा परोसा जा रहा है, फेसबुक आज एक ऐसा माध्यम कि एक बार अगर डाल देते हैं तो हजारों लोग एक साथ देखते हैं उसको, तो कहीं ना कहीं ये तो असर डालेगा आपके ऊपर 2019 के चुनाव में।
मैंने कहा ना कि इसमें पिरोने में भारतीय जनता पार्टी के विचार सिद्धांत को आत्मसात करने में समय लगता है। आज जो इस चीज़ को आत्मसात कर लेगा, आत्मसात कर लेगा, पुनः भाजपा से बाहर नहीं जा सकता। जिनकी आप बात कर रहे हैं वो इम्पोर्टेड हैं सांसद जी के द्वारा। धीरे धीरे हमको उम्मीद है कि फिर भाजपा में एक भाजपा के एसेट्स बन करके और भाजपा के एक अच्छे लीडर के रूप में रहेंगे, मुझे विश्वास है। आगे वो क्या करेंगे नहीं, इस पर सुन लीजिए, आगे वो क्या करेंगे और कौन पैसा दिया कौन लिया मैं नहीं जानता हूँ।
चलिए अंतिम अंत, अंतिम सवाल आपसे,
जो दे दिया उसको लेना नहीं चाहिए, और ले भी लिया तो कोई बात नहीं है, जो देने वाला जाने लेने वाला जाने, मैं नहीं जानता हूँ।
अंतिम सवाल आपसे, क्योंकि पार्टी के आप अध्यक्ष हैं, आपकी पार्टी हमेशा लोकतंत्र की बात करती है, आज भी कर रही है, लेकिन जिस तरह से राजतंत्र दिखाई दे रहा है, हम जिला स्तर पर बात कर रहे हैं कि राजतंत्र दिखाई दे रहा है आपको, माने जिस तरह से 4 तारीख के जो सम्मेलन में आ, ऐसा लगा कि किसी को प्रोजेक्ट किया गया, आ, जो स्थानीय विधायक हैं आ, उन्होंने अपने पुत्र को प्रोजेक्ट किया और वो आने वाले समय में चर्चा ये भी है कि उनके जगह पे अब उनका पुत्र लड़ेगा चुनाव। ये कहाँ तक पार्ट, क्या पार्टी अब आ, लोकतंत्र छोड़ के राजतंत्र की ओर जा रही है?
देखिए, आपका ही चश्मा है कैलाश जी, आपको देखने का नजरिया है। हम ये देखें कि हमारे युवा मोर्चा के अध्यक्ष को प्रोजेक्ट किया गया, किसके बेटा है मैं नहीं जानता। रही बात टिकट की, तो ये पार्टी डिसीजन करेगी किसको टिकट देना है किसको नहीं देना है। जो पार्टी के लिए काम करेगा, जो अच्छा काम करेगा, उसको पार्टी टिकट देगी। ताजपोशी की कोई बात नहीं है और ना ही कोई राजतंत्र है। आज हैं कोई भी, कोई भी पद पर है, वो चाहे कि हम अपने बेटा को दिलवा दें तो भाजपा में बहुत कठिन काम है, लेकिन दिया जाता है, होता है, लेकिन उसके लिए बहुत स्ट्रगल, मेहनत करना पड़ता है। जिसको चाहिए उसको भी बहुत मेहनत करना पड़ेगा। रही बात कि हमारे युवा मोर्चा को का प्रोग्राम था इसलिए उसको प्रोजेक्ट किया गया। महिला मोर्चा का प्रोग्राम होगा तो हमारी महिला अध्यक्ष को प्रोजेक्ट होगा। अनुसूचित जाति का प्रोग्राम होगा तो अनुसूचित जनजाति के जो हमारे जिला अध्यक्ष हैं उनको प्रोजेक्ट किया जाएगा। और इन्हीं लोगों में से टिकट दिया जाएगा। आने वाला जनरेशन कौन है?
आप बताइए, नए जनरेशन, नई पीढ़ी को हम लोग जरूर आगे बढ़ाएंगे, लेकिन जो बढ़ने वाला होगा उसको, जो दौड़ने वाला उसको दौड़ाएंगे। हम बैठ थोपे गए किसी को पार्टी एक्सेप्ट नहीं करेगी।
किसी के द्वारा थोपे
और पार्टी किसी पर इसी में तो है कि एक अदना से कर्ज करता राष्ट्रपति हो सकता है। एक अदना से आप देख रहे होंगे, एक रामनाथ कोविंद महामहिम राष्ट्रपति एक बार बसपा में थे, एक बार एमपी राज्यसभा हुए या दो बार हुए, विद्वान आदमी हैं, उनको गवर्नर बनाया गया, उनको फिर राष्ट्रपति बनाया गया।
जिनको कोई नहीं जानता, नहीं जानता था कोई।
ये दूसरी पार्टी में नहीं है। लालू यादव को दीजिए तो राज्यसभा, विधानसभा, लोकसभा, सब सभा में यही लोग जाएंगे। मुलायम सिंह को देखिए तो भाई भतीजा, भतीजा का भतीजा, आने वाला जो कोख में बच्चा पल रहा है वो भी लोकसभा विधानसभा जाएगा। लेकिन आप लालू नरेंद्र भाई मोदी को बताइए कि कौन उनका उत्तराधिकारी होगा, आप बता सकते हैं। लेकिन वही ना कहते हैं, हमारी पार्टी कहती है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और विरोधी पार्टी कहते हैं कि बेटा बचाओ बेटा बचाओ, बेटा बचाओ। लालू यादव अपने दोनों बेटा को बचाए, बचा रहे हैं। श्रीमती सोनिया गांधी अपने, अपने लाल राधे, राहुल गांधी को बचा रहे हैं। मुलायम सिंह यादव अपने बेटा को बचा रहे हैं। तो ये लोग बेटा को बचा रहे हैं, हम लोग अपने देश की आने वाली पीढ़ी बेटी को बचा रहे हैं। यही दोनों में अंतर।
सच कहा गया है कि व्यक्ति बलवान नहीं होता है, समय बलवान होता है, और समय बहुत कुछ बदल देता है, बहुत कुछ आ, आ, सीख देता है कि किस तरह से कैसे हम अपनी बात को आपके सामने रखें। आ, कुछ समय पहले जब मनोज सिंह से हम लोग बात करते थे तो बहुत कुछ बातें होती थी, लेकिन आज मनोज सिंह से जब बात हो रही है तो उस समय के बात में और आज के बात में जमीन आसमान का अंतर दिखाई दे रहा है, और ये दिखाई दे रहा है कि समय ने मनोज सिंह को पूरी तरह से परिपक्व कर दिया है। हमने लाख सवाल किए, विवाद जो चल रहा है बीजेपी में, जो अंतरकला है, हालांकि वो इससे नकार नहीं सकते, लेकिन जिस खूबी के साथ उन्होंने जवाब दिया है, वाकई चाहे वो पक्ष के लोग हों या विपक्ष के लोग हों या इनके अपने कार्यकर्ता जो आज आवाज उठा रहे हैं, उनके लिए इनका जवाब, <clears throat> इस जवाब के बाद हमें लगता है कि कभी सवाल की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन बात अभी भी वहीं पे है कि 2019 का चुनाव बहुत करीब है और जिस तरह से पार्टी के बड़े नेताओं के बोल बिगड़ रहे हैं, और ऐसे नहीं बिगड़ रहे हैं, मंच पे जाके अगर जिस तरह से विवादित बातों को, पिछली बातों को याद दिलाया जा रहा है, तो आने वाले समय में कहीं ना कहीं ये पार्टी पे असर डालेगा। भले जिलाध्यक्ष माने ना माने, लेकिन ये पार्टी पे असर डाल सकता है, क्योंकि आम आदमी उसको सुन रहा है। जब मंच से आप कोई बात कहते हैं तो वो आम आदमी सुनता है।
हम यहाँ पे बैठ करके भले उस पर चर्चा कर लें, लेकिन मंच से जब आम आदमी के बाद, आम आदमी के पास जब उनकी बातें चली जाती हैं तो आम आदमी अपने तरीके से तय करता है कि हमें क्या करना चाहिए। जिस तरह से विवादित बोल है, अगर समय से इसे नहीं रोका गया तो आने वाला 2019 बीजेपी के लिए, खास करके सिवान बीजेपी के लिए इतना आसान नहीं है।